हेलो बच्चों, क्या हालचाल? आप सबका स्वागत है Kirosha ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। सो जी हाँ, आपकी जो वैकेंसी का बहुत लंबे समय से इंतजार करते थे, anm की वैकेंसी, वो वैकेंसी आ चुकी है और उसकी एग्जाम की डेट जैसे ही निर्धारित थी वो डिसाइड हो चुकी है। तो जी हाँ, अगर आपने anm की हुई है, anm का फॉर्म अप्लाई किया था, anm की तैयारी कर रहे हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। चलिए, तो कब है एग्जाम, क्या है अपडेट और एमसीक्यू के बारे में कैसे पेपर होने वाला है, पांच ऑप्शन का क्या क्राइटेरिया है, सभी मैं आपको बताऊंगा। तो परीक्षा का नाम है संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ANM auxiliary nurse midwife. परीक्षा की दिनांक है थर्ड फरवरी, मतलब 15 टू 16 डेज आपके पास और है। कब है? अपराह आफ्टरनून तीन बजे से साढ़े चार बजे, नब्बे मिनट में आपके सौ क्वेश्चन होने वाले हैं, नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चन होने वाले हैं। जी हाँ, तो anm के लिए प्रिपरेशन आप कंटिन्यू कर सकते हो। किरोशा पैरामेडिकल क्लासेस से डेली लाइव क्लासेस भी चलती है। अभी अपन देखेंगे कुछ नियम कि कैसे पांच ऑप्शन ओएमआर शीट भरनी है और क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी है। तो चलिए आगे देखते हैं। ध्यान से देखिएगा कि ये इंपॉर्टेंट है। अभी से ओएमआर शीट खरीद लीजिए, उस पे दीजिए, टेस्ट सीरीज का प्रिपरेशन कीजिए। तो ओएमआर शीट का क्या महत्वपूर्ण है, आवेदक यह सुनिश्चित कर ले कि वे बोर्ड कार्यालय की उक्त विज्ञप्तियों के अनुसार निर्धारित पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता रखते हैं। तो जी हाँ, अगर आप NHM की वैकेंसी के लिए प्रिपरेशन है, आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, आपकी डिग्री होनी चाहिए, जीएनएम हो तो भी चलेगा, bsc nursing हो तो भी चलेगा। तो ये पॉइंट आपने कंप्लीट कर लिया। यस सर, हमने कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट देखें, परीक्षा के अंतर्गत प्रत्येक प्रश्न के आगे पांच विकल्प या गोले दिए जाएंगे। तो ओएमआर शीट में इस बार पांच ऑप्शन होने वाले हैं। जी हाँ, पहले चार मतलब जो routine A B C D जो राइट का करते थे वो कभी-कभी अपन को क्वेश्चन नहीं आता था तो अपन क्या करते थे, उसको खाली छोड़ देते। लेकिन नहीं, आपको जो ई ऑप्शन है, अगर आपको करेक्ट आंसर आता है ए बी सी डी तो आप आंसर करें, लेकिन अगर आपको करेक्ट आंसर नहीं आता है तो ध्यान रखना इसी परिस्थिति में आपको ई को तो चूज करना है, मतलब आप खाली ऑप्शन नहीं छोड़ सकते। ये एक अपडेट है जो हमने एडवांस में बता दिया था आप सबको। अभ्यर्थी को ओएमआर उत्तर पत्रक पर संबंधित प्रश्न क्रमांक के लिए सही उत्तर दे निर्धारित करें। तो ये वाली चीज है, यहाँ पे देखें तो आपके सही उ-, अ, उत्तर निर्दिष्ट करने होते ए बी सी डी अथवा पहले चार में से केवल एक विकल्प किसे, नीले बॉल पॉइंट पेन से। तो कौन सा पेन ले जाना, नीला बॉल पेन पेन जिससे गहरा भरना है, ये सबको पता है। यदि अभ्यर्थी कोई प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता है तो आपको जो ई जो पांचवा विकल्प है उसको गहरा करना है। तो इसलिए नकल की कोई संभावना नहीं होगी। कोई बोलता है ना ऐसे सुना होगा ओएमआर शीट खाली रख देना, वो सबकी गुंजाइश है इस बार नहीं बनने वाली है। जी हाँ, यदि पांच विकल्पों में से कोई भी विकल्प गोला गहरा नहीं किया गया हो तो उस प्रश्न का अंक वन बाय थ्री भाग से कट जाएगा। मतलब ध्यान रखिए, आपकी मेरिट सौ में से पचास मार्क्स भी आप ले आओगे तो आपका सिलेक्शन बन सकता है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग बहुत ही घातक है, एक बाय तीन ए उसमें रहती है। बहुत बढ़िया, नेगेटिव मार्किंग बहुत ज्यादा है इस बार, इसलिए तैयारी करने वालों को मौका मिलेगा, तुक्का नहीं मिलेगा अब इस बार। दस प्रतिशत में से अधिक प्रश्नों में किस, किसी भी विकल्प गोलों को अभ्यर्थियों द्वारा गहरा नहीं किया गया तो उसे परीक्षा के लिए अयोग्य। मतलब आपने ध्यान नहीं रखा, ये वीडियो नहीं देखा है, पढ़ा नहीं है, एडमी आपने समझदारी नहीं दिखाई और पहले जैसे एग्जाम दे रहे हो ऐसे पढ़ के एग्जाम दे दिए और आपने दस क्वेश्चन को कंप्लीट आपके ए बी सी डी और ई पांचों ऑप्शन में से एक भी ऑप्शन नहीं चुना दस क्वेश्चन में, तो आप ऑटोमेटिकली भले नाइंटी मार्क्स ला रहे हो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। समझ में आ गया? इसलिए हर क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। हो सकता है आपको समय नहीं मिला तो मतलब आपको ये चीज ध्यान रखनी है, आपको प्रत्येक प्रश्न में कम से कम एक विकल्प गोला भरा है या नहीं, यह सुनिश्चित करने के लिए उम्मीदवार को टेन मिनट अतिरिक्त दिए जाएंगे। तो हो सकता है कुछ बच्चे भूल जाएं कि गोले भरे हुए नहीं है, हमें एक्स्ट्रा टाइम चाहिए सर, हमारा तो नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चन है, तो गवर्नमेंट ने आपको टेन मिनट एक्स्ट्रा दिए किसके लिए? <coughs> यह सुनिश्चित चेक करने के लिए मैंने सब गोले भरे हैं कि नहीं है, ऐसा नहीं हो कोई ऑप्शन छूट जाए। उक्त परीक्षा के लिए प्रोविजनल ई प्रश्न पत्र वेबसाइट W W dot R S M S S B Rajasthan dot G O V dot in से डाउनलोड करने की दिनांक के लिए अलग से यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किया जाएगा। तो आपके घर पे प्रवेश पत्र नहीं आने वाला है। इस वेबसाइट को फॉलो करें या Kirosha ACADEMY के WhatsApp group डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करें या eight five zero two zero six five zero eight zero पे मैसेज करें, हम आपको ग्रुप में ऐड करेंगे और आपको क्विक अपडेटेड करेंगे जैसे ही आया आप तक इंफॉर्मेशन पहुंच गई। परीक्षाओं के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार पर विश्वास न करें। बोर्ड द्वारा राज्य स्तरीय प्रतिष्ठित समाचार पत्रों एवं बोर्ड की वेबसाइट W W dot R S M S S B Rajasthan dot G O V dot in पर प्रका-, प्रकाशित विज्ञप्ति द्वारा दी गई जानकारी को अधिकृत माना जाएगा। तो आप सोशल प्लेटफॉर्म पे अगर कोई मिस इंफॉर्मेशन दे रहा है, आपको गाइड, डिसगाइड कर रहा है, तो वो ना फॉलो करें। ये जो वेबसाइट पे जो बताया हुआ है वही चीज फॉलो करें और हमने यही आपके सामने प्रदर्शित करी है। चेतावनी, परीक्षा केंद्रों पर नकल की रोकथाम के लिए बहुत ही प्रभावी उपाय किए गए हैं।
यही पांच ऑप्शन इसीलिए के हैं कि भाई नकल कोई न कर सके, कोई ओएमआर खाली न रखे और पीछे से भरी न जाए। परीक्षा में नकल कराने के नाम पर ठगी कराने वाले गिरोह के किसी झांसे बहकावे में नहीं आवे तथा परीक्षा के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार पर विचार ना करे। कोई बोले भाई एग्जाम नहीं होगा, ऐसा नहीं है, जो वेबसाइट पे लिखा है वही आएगा। परीक्षा संचालन में किसी प्रकार की अनुचित साधनों का उपयोग व अनियमित गतिविधियों धारा टू के अंतर्गत यथा परिभाषित संचालित पाई जाती है तो उनके विरुद्ध राज्य सार्वजनिक परीक्षा भर्ती के अनुचित साधनों की रोकथाम के अध्युपाय अधिनियम 2022, अधिनियम 2023 और 10 लाख से अधिकतम 10 करोड़ रुपए तक दंड तथा 10 वर्ष से लेकर अधिकतम आजीवन कारावास तक की सजा के प्रावधान है, जिसके अंतर्गत कठोर दंडात्मक कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। साथ ही ऐसे अभ्यर्थी को आगे परीक्षा में डिसेबल कर दिया जाएगा, मतलब डेबर कर दिया जाएगा या विवर्जित कर दिया जाएगा, आगे आपको नहीं बैठने मिलेगा। तो जी हाँ, ये पंद्रह दिन एनएचएम की प्रिपरेशन चाहते हो तो Kirosha ACADEMY की ऐप डाउनलोड करें, वहां पे टेस्ट सीरीज है वो ज्वाइन कर सकते हो। आपको रिकॉर्डेड लेवल पे कोर्स चाहिए वो भी ज्वाइन कर सकते हो। ये पंद्रह दिन जुड़ जाए और अपना सक्सेस सुनिश्चित करें। So thank you very much.